Stock Queries के एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों मैं आपको से एक न्यूज शेयर कर रहा हूं, ठीक है। जैसे this multi bagger returns ten thousand, सिर्फ टेन थाउजेंड नोट कीजिएगा, to four point seven lakh in just ten years, ठीक है। और न्यूज ये किस दिन का है? चार अप्रैल का ही दिन का न्यूज का है। और आपको लग रहा होगा पता नहीं कौन सा पोर्टल है, तो मैं आपको पोर्टल भी बता देता हूँ। द इकोनॉमिक्स टाइम्स मार्केट का ये पोर्टल है, ठीक है, ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी पर ये न्यूज है। अब बात करते हैं कि लॉन्ग टर्म क्यों प्रिफरेबल रहता है और लॉन्ग टर्म में पैसे आपको कैसे इस तरीके से मल्टीप्लाई हो जाते हैं, कैसे पचास गुना साठ गुना। अब जैसे आप ही यहां पर देखिए, दस हजार रुपये को दस साल में इसने फोर पॉइंट सेवन यानी कि सैंतालीस गुना कर दिया है दोस्तों, फोर्टी सेवन गुना कर दिए दस साल में, ठीक है, दस साल में फोर्टी सेवन गुना कर दिया है। अगले पांच साल तक अगर रुक गया तो यही हंड्रेड गुना हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। कैसे हो जाता है, इसका एक मैजिक है, जिसको मैजिक को हम लोग बोलते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट। कंपाउंड इंटरेस्ट को समझने के लिए कंपाउंड इंटरेस्ट को मैं कैलकुलेटर लगा के रखा हूं, और ये कोई ऐरा गैरा कैलकुलेटर नहीं है, H D F C life का कंपाउंड इंटरेस्ट का कैलकुलेटर है। चलिए मैजिक दिखाते हैं लोग, मैजिक देखते हैं लोग कैसे होता है। जैसे उस बात किया कि दस हजार को टेन थाउजेंड, ठीक है, कोई भी मंथली एस आई पी नहीं है उसका, टेन थाउजेंड को छोड़ दिया उसने दस साल में, ठीक है, और रिटर्न का हम पोर्टफोलियो कर देते हैं बीस परसेंट, सिर्फ बीस परसेंट। दस साल में कितना हो जा रहा है इसका, देख रहे हैं, दस साल का पैसा हम एक बार में लगा कर छोड़ दें दस साल के लिए, तो सिर्फ बीस परसेंट के रिटर्न पे बासठ हजार रुपया हो जा रहा है। और हम अगर इसी को रिटर्न को अगर हम जो कि bajaj Finance जैसी कंपनियां देती हैं, तो देखिए दिख रहा है। और अगर इसी में हम मंथली एस आई पी कर दें अपना टेन थाउजेंड का, ठीक है, टेन थाउजेंड का मंथली एस आई पी कर दें, तो देखिए अब, अब कैसे चेंज हो रहा है डाटा, सॉरी, देखिए सतहत्तर लाख बीस हजार चार सौ तेईस। तो न्यूज का क्या था वो मैं आपको बताता हूं। देखिए कौन सी ये कंपनी है, ये कंपनी है Bajaj Finance. Bajaj Finance company के बारे में ये न्यूज है कि buck the trend by offering तैतालीस सौ परसेंट यानी चार हजार तीन सौ रिटर्न दिया है लास्ट के दस साल में। According to investor at put ten thousand यानी कि दस हजार रुपया भी लगाया रहता एक दस साल पहले, डिकेड मतलब दस साल, डिकेड का मतलब था दस साल, तो आप उसका पैसा चार लाख सत्तर हजार रुपया हो गया रहता है। यही होता है लॉन्ग टर्म का, लॉन्ग टर्म में कंपाउंडिंग के थ्रू इसी तरह से ये पैसे आपके सौ गुना, दो सौ गुना, पाँच सौ गुना हो जाते हैं। इसलिए लॉन्ग टर्म को प्रीफरेबल बोला जाता है। इसलिए हर इन्वेस्टर हर को बोला जाता है भाई कि लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टर करो। मार्केट डे वाइज जो है ऐसे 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 करेगा, ऐसे ऐसे करेगा, लेकिन लॉन्ग टर्म दस साल पीरियड में देखोगे ना तो मार्केट हमेशा ऐसे ऊपर ही गया है, ठीक है। डे में देखोगे, वीक में देखोगे, मंथ में देखोगे, ऐसा ऐसा गिरता उड़ता रहेगा। मार्केट में खबर आएगी मार्केट उड़ गया, तबाह हो गया, बर्बाद हो गया, दुनिया क्रैश हो गई, लेकिन अल्टीमेटली दस साल का टाइम पीरियड देखोगे या पांच साल का था तो मार्केट ऐसे ही ऊपर जाता है दोस्तों, ठीक है। उसी Bajaj Finance की मैं बात कर रहा हूं। आज के डेट में देखिए मैंने चार्ट लगा के रखा हुआ है, ठीक है। Bajaj Finance कंपनी का डे फ्रेम का चार्ट लगा के रखा हुआ है। प्राइस को समझने के लिए लॉन्ग डिस्टेंस की मूविंग एवरेजेस लगा के रखा हुआ है। ग्रीन वाला 200 डेज की है, येलो वाला 150 डेज की है और रेड वाला जो है 100 डेज की है। एट प्रेजेंट यानी थर्सडे के दिन मार्केट क्लोजिंग इसका प्राइस था, इसने लॉन्ग एक बुलिश इनगल्फिंग टाइप का अपना <clears throat> कैंडल बनाया था और उनसठ सौ बत्तीस रुपया पर क्लोज हुआ था। प्राइस के स्ट्रेंथ को देखेंगे, आरएसआई के स्ट्रेंथ को देखेंगे तो 55 पे है कि जो कि ठीक ठाक स्ट्रेंथ शो कर रहा है। और हाल फिलहाल इसने लो लगाया था अपना अंठावन सौ, सॉरी, तिरपन सौ कुछ रुपया का लो लगाया था। एग्जैक्ट लो क्या लगाया था मैं आपको जरा एक बार बता दूं, चौवन सौ नब्बे रुपया का लो लगाया था वहां प्रीवियस वीक, वहां से अच्छी खासी रिकवरी दिख रही है। और प्राइस जो है एक long bullish candle previous Thursday के दिन इसने बनाया है। मान लीजिए कि इसी प्राइस पे हम कैलकुलेट करके देखते हैं। मान लीजिए अगर आप अगर एक क्वांटिटी बाई करते हैं इस प्राइस जोन पे जो कि आ रहा है 6000 के आसपास में, ठीक है, हम मान लेते हैं कि 6000 के आसपास में आ रहा है। और मैं आपको सलाह दे रहा हूं कि एवरी वीक या एवरी मंथ एक क्वांटिटी उठाइए, तो 6000 से के रेंज में एक क्वांटिटी उठा रहे हैं आप। मान लीजिए 6000 के रेंज में एक क्वांटिटी उठा रहे हैं आप, तो अब हम लोग कैलकुलेट करके देखें। जैसे कल आपने मंडे के सत्र में आपने उठा दिया 6000 का, ठीक है, इस महीने में। अब अगले महीने हर एक महीने में आपको सिर्फ 6000 का ही डालना है, ठीक है। और मैं बात कर रहा हूं आपको 10 साल के इन्वेस्टमेंट के लिए, और आपकी रिटर्न का हम मैं बोल रहा हूं कि ठीक है 25% हमको सालाना रिटर्न दे, ठीक है, 25% रिटर्न दे, यानी कि 10 साल तक आपको, जैसे इस मंथ में आपने आपने इन्वेस्ट कर लिया 6000 रुपया, ठीक है, यानी मंडे के सत्र में। अब मई महीने में भी 6000 लगा दिया, जून महीने, यानी हर एक महीने में सिर्फ एक शेयर Bajaj Finance में लगाते हैं और ये 10 साल तक आप करते हैं, ठीक है, 10 साल तक आप करते रहते हैं। 10 साल के बाद मान लीजिए इन्वेस्टमेंट आप अपना रोक देते हैं और आपको हम मिनिमल, मिनिमम रिटर्न के हम बात करते हैं जो कि Bajaj Finance का सीएजीआर है। सीएजीआर तो उसका बहुत ज्यादा है, लेकिन हम 25% मान के चलते हैं, सिर्फ 25% आपको कंपाउंडिंग इंटरेस्ट मिले तो आपके पैसा कितना गुना हुआ दोस्तों। 2023 से आपने स्टार्ट किया, 2023 से स्टार्ट किया और 2033 में आपने रोक दिया इन्वेस्ट करना। अब देखिए जरा पैसा आपकी टोटल इन्वेस्टमेंट हुई, टोटल इन्वेस्टमेंट आपका हुआ 10 साल में सात हजार सात हजार छब्बीस, और आपको इस पे 25% के हिसाब से कंपाउंडिंग बेनिफिट मिला पच्चीस लाख बयालीस हजार उनहत्तर रुपया, यानी टोटल वैल्यू हो गया इसका बत्तीस लाख अड़सठ हजार सिक्सटी नाइन। है ना मैजिक दोस्तों, मैजिक है या नहीं है? ठीक है, मैजिक है या नहीं है आप बता रहा, बताइए ये मैजिक है या नहीं है? इस तरह का इस पे होना मैजिक है या नहीं है आप बताइए जरा, कितना हुआ ये बताइए, मैजिक है कि नहीं है? ये देखिए मेरा 10 साल में सिर्फ एक स्टॉक में अगर आप पैसा लगा रहे हैं, 10 साल में आपने पैसा लगाया सात लाख छब्बीस हजार रुपया और बत्तीस लाख रुपया लेकर रिटर्न निकल रहे हैं, साथ में डिविडेंड जो दिया उसकी बात ही अलग। तो इसलिए दोस्तों बोलता है कि मल्टी बैगर स्टॉक जो प्रीवियस मल्टी बैगर भी रही है, जिनका बिजनेस मॉड्यूल स्ट्रॉन्ग है, ऐसी कंपनियों में डालो, लेकिन रुके रहो। जिस भी कंपनी में स्टॉक आप इन्वेस्ट कर रहे हो 10 से 15 साल पहले मत लिख लो। अगर 10 से 15 साल तक अगर आप कंपनी को होल्ड नहीं कर सकते तो कंपनी में एक साल के लिए भी इन मत करो, तो ट्रेडर बन जाओ, इन्वेस्टर मत बनो। ठीक है दोस्तों, इसलिए सजेस्ट किया जाता है कि लॉन्ग लॉन्ग जितना साल रुकोगे, मैटर नहीं करता कि आपने दस हजार रुपया लगाया है, ठीक है, दस हजार रुपया लगाया ये मैटर नहीं करता, मैटर ये करता है कि आपने ये दस हजार रुपये को कितने ईयर्स के लिए लगाया है share market में, दस साल, पंद्रह साल, ठीक है, बीस साल। अच्छा एक चीज और मैं आपको दिखा दूं, और सेम इसी पैसे को, इसी पैसे को और अगर आपने दस साल नहीं बीस साल के लिए अगर छोड़ दिया, दस साल तक तो आपने इन्वेस्ट किया सिर्फ और बीस साल तक छोड़ दिया, तो अब आपके पैसे कितना हो गया, ये देखो जरा, तीन करोड़ अस्सी लाख आपने इन्वेस्ट किया सिर्फ दस साल तक, सिर्फ आपने यहां पर देखिए, सिर्फ आपने दस साल तक ही इन्वेस्ट किया, लेकिन दस साल तक और छोड़ दिया, लेकिन इन्वेस्टमेंट कुछ भी नहीं किया, कुछ भी अब जोड़ा नहीं इसमें, तो इतना ही पैसा आपका सात लाख अस्सी हजार रुपया का इन्वेस्टमेंट ही आपको देखिए अभी भी इन्वेस्टमेंट आपका कितना है, सात लाख छब्बीस हजार, सात लाख छब्बीस हजार दो हजार तैंतालीस में, यानी बीस साल में आपके पैसे को तीन करोड़ अट्ठासी लाख तीन हजार छह सौ तैंतीस बना देगा। ये मैजिक होता है दोस्तों, इसलिए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग करने के लिए कहा जाता है। तो मैं अभी भी आपको सजेस्ट करूंगा कि bajaj finance अभी भी आपको अच्छे प्राइस पर मिल रहा है और काफ़ी अच्छी डिस्काउंट पर भी मिल रहा है, क्योंकि प्राइस इसका आप देख लीजिए कि काफ़ी ऊपर गया था और अभी भी छः हज़ार के आसपास में है। ठीक है, तो आप इसमें हर वीक माल उठाना स्टार्ट कर दें, नहीं हर वीक अफोर्ड कर सकते हैं क्योंकि बड़ा शेयर है, तो एवरी मंथ एक शेयर उठाना शुरू कर दें, क्योंकि आठ हज़ार से आठ हज़ार के आसपास इसका प्रीवियस हाई था और वहां से अभी छह हज़ार पे मिल रहा है, यानी कि टू के, के अभी पे डिस्काउंट प्राइस पर भी मिल रहा है दोस्तों। और bajaj finance जैसी कंपनियां इस तरह के डिस्काउंट अगर दे रही है तो बढ़िया अपॉर्चुनिटी है कि उसमें अपने क्वांटिटी को एक्यूमुलेट किया जाए, इन्वेस्ट।